असलाम अलेकुम फ्रेंस वेल्कम को माई चैनल संड्राइज मैं उशनाज और आज हम इस तरह की वोटिस बनाएंगे जो साइट नंबर 6 और 7 वालों के लिए है बड़ा या छोटा आप बना सकते हो बहुत ही ज्यादा इजी है 4 प्लाइ बूल से मैंने इसको बना है और 10 नंबर नीडल का इस्तमाल किया है यह जो फिटिंग है इसकी लूज रहेगी अगर आप इसको टाइट करना चाहते हो तो यहां से स्टिचिंग करते वक्त आपको स्टिचिंग यहां से इस तरफ को कर लेनी है तो यह वाला एरिया अ इसको बना लेते हैं इसके लिए दो कलार की भूल लेंगे और 3.25 mm जो है नीडल होगी और इसी नंबर की सेम जो नीडल है वो सर्क नीडल भी हमें चाहिए तो आइए आप हम इसमें बंदे डा लेते हैं भूल को इस तरह से मोड कर एक लूप बना लेंगे और इसे हम डाल नीडल में और यह जो धागा है इसे हम खेंच देंगे और यह धागे को टाइट किसी चीज में लिपेट लेना है तो उंगलियों की मज़ से बूल को मोडते जाए और फंदे बनाते जाए 91 फंदे हम बनाएंगे चलिए अब हम इसकी बनाई कर लेते हैं बनाई करने का तरी सीधा सीधा बनते हुए एक रोरो जो हाँ हमने कंपेट कर लिया है और यहीपार हमें किलर भी चैंज कर लेना हुआ बस एक ही रो सब्सक्राइं कुछ शुरु में लास्ट के स्टिच को हमें ऊल्टा करके ही भूनना है तो यहीं से हम कलर करेंगे और फरस्ट फंदे से ही हमें कलर लगा लेना है ए जुदाओं जबे इसे साथ में मौड भी लेंगे को भी अब यहां पर देखें यह जो रो है तीस्ता रो वो हमें उल्टा वुलना है ऐसे अभी हम जैसा की उल्टी सलाई बुन रहे हैं तो लास्ट का जो स्टिच है वो हमें उल्टा ही बुनना है यह लास्ट का स्टिच है इसे हम उल्टा ही करके बुनेंगे यह जैसे और यह धागे को फेंज देना है अभी हम डालेंगे आगे डिजाइन और डिजाइन के लिए हमें पांच फंदे बुनने है और एक को स्किप करना है और साथ ही जाथ हम धागे को चेंज करेंगे और यह वाला धागा हम पीछे के तरफ रखेंगे और यही से फर्स्ट फंदे से ही हमें धागा चेंज कर देना है तीन फंदे हमें इस कलर के बना लेने हैं और एक को स्किप कर लेंगे और पांच फंदे बनाएंगे वारंज के एक स्किप करेंगे पांच वारंज बनाएंगे एक स्किप करेंगे पांच स्टिच बनेंगे और एक स्किप करेंगे ऐसे ही हमें इस रो को पोरा करना है लास्ट में यहां पर तीन फंदे ही बचेंगे तो तीनों फंदों को जैसा कि हमने शुरू में और इंज कलर के साथ बना है वैसे ही हम बनेंगे और लास्ट का जो स्टिच है इसे हम उल्टा करके बनेंगे फंदी को बिन भुने उतारेंगे और अगले से हम बनेंगे तीन फंदे औरंज कलर के बुन लिए अभी हमें यहां पर क्या करना है वो देखें जब हमें एक फंदे को स्किप करना है तो धागे को अपनी तरफ करेंगे ऐसे और यह फंदा स्किप कर लेंगे धागे को दूसरी तरफ ले जाएंगे और पांच फंदे सीधे बुन लेंगे यह देखें यह skip फंद आ गया है तो धागे को अपनी तरफ करेंगे फंदे को skip करेंगे धागे को दूसरे तरफ करेंगे और पांच फंदे बुलेंगे एसे ही हम इस रो को पूरा करेंगे पांच फंदे बुलेंगे और एक को skip करेंगे लेकिन धागा जो है वहां पर चेंज करेंगे यानि कि अपनी तरफ करके फिर दूसरी तरफ करके दाले को आपको फंदे को skip करना है यह लास्ट की स्टिछे और इसको हम और टागट करेंगे जैसे यहां पर एक लाइन नजर आ रही है ऐसे ही दो रो और बुनने के बाद एक लाइन और नजर आएगे और यहां पर दो लाइने हो जाएंगी चार रो बुनने के बाद यहां पर लाइने जो है वो दो नजर आएंगे अभी हम पूरे रो को ग्रे रंग के साथ बुनेंगे और साथ ही साथ यह वाले स्टिछ भी हम बुनते चले जाएंगे अभी टो कि इसके कियों वह पंदा अब भाम फोमते चले जाएंगे यह लास्ट के स्टीच है लास्ट के स्टीच को हम उल्टा करके बुनेंगे पूरा रो हमने गरिया के साथ बुन लिया है सीधा सीधा अभी हम एक रो जो है वो उल्टा होनेंगे अभी डिजाइन डालने के बाद हमारे साथ रो हो गए है और टोटल रो जो है वो हो गए है हमारे नुम यह कुछ इस तरह से नज़र आएगा अभी हमें डियाइन सेम ही डालना है लेकिन यह जो स्किप किया हुआ फंदा है यह यहां पर आएगा बीच में और उसके लिए हमें क्या करना है जब हमें साथ बार रो गुनना है तो यहां पर हमें चेंज करना है फरस्ट फंदे से कलर को चेंज करेंगे ऐसे डौ टिन चार पांच छे यह शुरू में चे फंदे जो हैं वो हमें बोल देने हैं एक ही गलर के साथ और अभी हम यहां बीच का फंदा जो है एक स्किप कर देंगे और फिर से हमें दौ चार और पांच फंदे जो हैं हमें औरेंज गलर के साथ बोल देने हैं एक खंदा हम स्किप करेंगे और पांच खंदे बुनेंगे, सेम वैसे ही और ऐसे ही बुनते हुए इस रोकों पूरा कर देंगे पैस इतना याद रखे जब भी हमें इसको बीच में लाना है तो यहां पर हमें छे फंदे बुनने है और जब हमें यह वाले रोकों आगे रिपीट करना है यह चार रोकों तो हमें तीन फंदे जो है एक कलर के पुनने है तो ऐसे ही हम इस डिजाइन को जो है कमप्लेट करेंगे तो यहां पर जो है चार रो मैं ऐसे ही इसको बुन देती हूं फिर आपको दिखा देती हूं यह कुछ इस तरह से नजर आएगा और इनी छे रोकों हमें बार बार जो हमने डिजाइन को दोराया है और इसकी जो लूबाई अगर हम मेजरमेंट करें तो यह साथ सेंटीमीटर तक हो गई है अब आगे हमें सरकर नीडल का इस्तमाल करना है यह सारे फंदे हम सरकर नीडल में डालींगी अब यहां पर देखे मैंने एक प्रो ही ग्रे रणग का बुना है और धागा जो है वह हमारा इस तरफ है और यह वाला धाका जो है यह इस तरफ है आगे हम इसको नहीं बुनेंगे इसलिए इसको यहां सी हम कट कर देंगे तो आगे की बनाई क्यूंकि हमें सर्कल नेडल के साथ करनी है तो सर्कल नेडल में हम सारे फंदे जो है वो डाल लेते है यह देखें जी यह उल्टी साइड है अभी हमें एक्स्ट्रा नेडल जो है एक ले लेनी है इस तरह की और सीधी साइड कर लेनी है ऐसे और यहां से हम स्टीच उठाएंगे यहां से शुरू करना है और याद रहेजिए आपको सीधी साइड से ही करना है जितने यहां पर साइड पर स्टीच है वो सारे आप इस तरह से उठा लीजिएग भी ध्यान दे यहां से हमें इस तरह से इस साइड को पकड़ना है नीचे की साइड को ठीक है यहां से और इसे इस तरह से मोलना है यह जो एरिया है यहां पर हम इसको अटैच कर देंगे यह जो तीन फंदे है इन तीन फंदों के साथ हम मिला देंगे बागी के जो है वो हम रौंड बुनेंगे और यह जो धागा हमारे पास है इसके साथ हम यहां की जो है स्टिचिं कर देंगे ठीक है तो यह इस तरह से र रिंद है छाल को कि तो उसके लिए हम क्या करेंगे पहले हम यहां से यहां इक लेंगी तीन फंदों तक और एदा से तीन फंदों के साथ इन पिएतयकों जो है दो और में इस्लेटी आप से hev 새 बुना तो यहां से बन नाई कर लेंगे और यहीं पर हमें एक मार्कर भी लगा लेना है, ताकि हमें याद रहें कि यहां पर हाफ है, तो यहां पर एक मार्कर लगा लेंगे, ऐसी है, और जब भी हमें यहां पर बुनाई करनी है, तो इस थागे को में टाइट कर देना है, खीच कर तांकि बीज में होलना रहे, अब यह जो तीन फंदे हैं यह हम क्या करेंगे यात रहे हमें के इस तरह से लेना है नीचे की तरफ से हमें ऐसे पकड़ना है और ऐसे इसको मोन लेना है अचे ये वाला एरिया जो है ओपर की तरफ आ सके और यहां पर हम इस तरह से इन दोनों फंदों po तो तीन फंदों को दो का एक करते हुए हम जो है इसको इस तरह से नीडल को किंच लेते हैं ताकि पीछे की तरफ हमारी नीडल जो है वो आ जाए तो यहां पर अब हम इनका तोगा एक करेंगे ऐसे यह तीन फंद ही आपको इस तरह से करने हैं यहां पर हमारा हाफ हो गया है और यह जो एरिया है इस तरह से हो जाएगा और यह जो हमारे पर धागा है इसके साथ हम यह वाला एरिया यहां तक जो है सील देंगे सुई के साथ और अभी हमारे पास इस तरह से रौंड जो है यह बन गया है अभी आगे हम इसकी बुनाई यहां से यहां से हमें याद रखना है कि हमें इसको जहां पर हमारा धागा है यहां से उल्टा करके बुनना है और इस तरह से इसको बुनेगे यहीं पर हमारा रो खत्म होगा और यहीं पर हमें जब भी बुनाई करके हम यहां तक आएंगे यहां तक तो यहां से हमें चींज कर लेना है धागे को इस तरफ करके बुनेंगे या धागे को इस तरफ करके बुनेंगे ठीक है एक रो इस तरफ और एक रो इस तरफ यह याद रखेगा कि यहाँ पर यह हमारा सेंटर हो रहा है लेकिन रो हमारा यहाँ पर खत्रा है यह लेकिन में हमारा सेंटर है यहां पर हमारा रोख खत्म हो गया है और अभी हमें इस तरफ धागा कर लेना है और आगे हमें ऐसे बुनाई करने है अभी यहां पर देखें फ्रेंज यह जो मारकर है यह हमारा सेंटर है और आठ फंदे हमें इस तरफ रखने है आठ फंदे हमें इस तरफ रखने हैं अभी मैं आपको यहां पर बता दूँ कि यह जो टोटल फंदे हैं सारे यहां तक यह हो गये हैं हम इस तरह से कम करते चले जाएंगे और यहां पर बचेंगे 6 फंदे और यहां पर हमें बचाने है तो बागी की फंदे हम जो है tuleskans काम करते सब्सक्राइब । क्वाइब करेंगेम् है और करते सब्सक्राइब तो हमें रखने हैं तो 36 आप किस तरह से निकालोगे टोटल फंदे 104 है एक सो चार में से यह सोलो दुना 32 32 हमने कम कर दिये 72 बजगे और 72 का हमने हाफ किया तो 36 36 इस तरफ 36 इस तरफ कि यह पर देखिए कि यह हमारा मार्कर है यहां पर महारा सेंटर है और 123 4 यह 8 सी तरफ रखेंग से 10 गार गषया और 8 फंद में एक डो तीन 14 इस तरफ रखनेंगे 10 तो यह हमारे 16 पंदे जो हैं वो बीच में आ जाएंगे सेंटर में ठीक है और यहीं से हम जो है फंदों को कम करना भी स्टार्ट कर देंगे और यहीं पर एक मारकर भी लगा लेंगे यह देखें, यहां पर मैं एक मारकर लगा लेती हूं, ताकि यहां से मुझे पता चल दाए कि मैंने फंदो को खम किया है, और यहीं पर मैं दो फंदो का एक भी कर दूँगी, सीधा रहोगा, तो इस तरह से उल्टी तरफ से हमें फंदो का दोका एक कर देना है, और अगर उल्टा रहोगा, तो उल्टी तरफ से भूलते भी कर देना है, यह साथ फंदे हो गये हैं, मारकर को हम उठाएंगे, और बीज में डाल लेंगे, और यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, यह छे फंदे हमने बुल लिये हैं, और अभी हमें करना हैं, दो फंदो का एक, और यहीं पर हम लगाएंगे, एक मारकर, इस तरह से, तो आगे की बुनाई करेंगे, यह देखें, यह बीज में हमारे 16 फंदे थे, एक हमने इस तरफ कम किया, एक हमने इस तरफ कम किया, ठीक है, तो आगे की बनाई हम लेते हैं, तो ऐसे ही हमें दोसरी तरफ का भी सेंटर कर लेना है, और यहां बर हमारा रो जो है, वो खत्म होता है, यहां से हम जो है, इस तरफ धागा तर्थी पुनेंगे, और उल्डा पुनते जाएंगे, अभी हमें यहां से जो है, फंदों को गिनना है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, सोला, सतरा, आठरा, यह 36 फंदे जो है, यहां से लेकर यहां तक हुए है, और यहीं पर हम एक मारकर लगा लेंगे, ऐसे, और आगे जो है, दो फंदों को हम एक करेंगे, अभी हम उल्टा रो बुन रही हैं, तो उल्टी तरफ से बुनते हुए हमें, दो फंदों का एक कर दिना है, ठीक है, अभी एक फंदा हमने कम कर लिया है, यहां पर, यह एक हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, और यह पंदरवा पंदर है, और यह सोलवा पंदर है, ठीक है, तो इन दो फंदों का भी हम एक कर देंगे, और यहां पर हमारे पास जो है, बीच में, दोनों तरफ से, एक फंदा इस तरफ से कम हो जाएगा, और एक फंदा इस तरफ से कम हो जाएगा, अभी हमारे पास बीच में कितने फंदे बाद जाएंगे, सोलों में से, दो हम मैनिस कर देते हैं, तो हमारे पास 14 फंदे बन जाएंगे, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, तो हमें यहां पर इस तरह से, दो फंदों का एक कर दिना है, तो यहां के टोटल फंदे जो हैं, वो 16 थे, एक हमने यहां पर कम कर दिया, एक हमने यहां पर कम कर दिया, और यहीं पर हमें एक मारकर भी लगा लेंगे, ठीक है, और अभी हमारे पास 16 में से 2 गए, तो 14 फंदे हमारे पास बच गए हैं, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आगे, यहां से गिंती गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, एकत्ती, बत्ती, तेती, चौन्ती, पैंती, और यह चत्ती, यह देखें, यहां से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोना, सतरा, अठा, ठीक है, तो यहां पर फिर से हमारे वो फंदे आ गए हैं, जहां से हमें कम करना है, तो मारकर को इस तरफ करेंगे, और दो फंदों का एक कर देंगे, यहां से, बाकी के बुनाई कर लेंगे, यह वाला जो मारकर है, यह सिर्फ सेंटर करने के लिए हमने लगाया हुआ है, ताकि हमें यहां से सेंटर पता चल सके, दो बंदों का यहां परियेक कर देंगे, ठीक, अभी हमारे पास यहां फंदे कम होने शुरू हो गए है, तो इसी तरह इसे हम कम करते चले जाएंगे, और इसकी बुनाई करते चलेंगे, जब हमारे पास जो है दोनों तरफ छे शे फंदे बाच जाएंगे, फिर हमें कोई यहां पर हमारा वो खत्म होता है तो यहां से हम सीधा बुंदा शुरू करेंगे एक बार सीधा बुंदा है और एक बार बुल्टा बुंदा है अब हमने 36 वंदों की बुनाई की है और यह आ गया है हमाला मारकर ठीक है यह बीच के फंदे हैं जो हम दोनों तरफ से कम करते हैं दो का एक इस तरफ करेंगे दो कर एक इस तरफ करेंगे बस ऐसे ही हमें करते जाना है क्यूंकि हमारा सीधार हो है तो हम यहां पर सेटी तरफ से बुनते हुए दो का एक करें बाकी के बंदे बुन लेंगे है अंट अब यह जो फंदे हैं यह दोनों तरफ से हम कम करते जाएंगे जब हमारे पास बीच में दो चार शे यह चे पंदे हमारे पास बचने हैं फिर से हम दो का एक कर देंगे यहां पर फिर दो का एक करेंगे तो इसे यहां पर 6 फंदे बच जाएंगे और इसी तरह हमारे पास यहां पर 6 फंदे जो हैं बचेंगे तो ऐसे ही हमें बार-बार इसको करते जाना है बार-बार हम इसको बुनते जाएंगे और जब 6 फंदे यहां पर यह 6 फंदे हैं और 6 फंदे ही हमारी इस तरफ बच गए है दो चार छे ठीक है अभी हमें कोई भी फंदा जो है वो कम नहीं करना अभी हमें इसको राउंड बुनना है ऐसे ही और इसकी जो लंबाई है वो जो है हमें 10 या 11 सेंटीमेटर तक कर लेनी है अभी यह 8 तक है तो हमे है तो आप अपने पैर के कोड़िंग भी बना सकते हैं यह जो एरिया है यह आपको नापना है यहां से तो यहां पर देखें यह 8 इंच का है ठीक है आप इसको छे भी त्यार कर सकते है और साथ भी त्यार कर सकते हैं यानिकि तीन सेंटीमेटर यहां का ठीक है यह वाला हिस तो आगे का देखें हमें अभी हम जो है कोई भी फंदा कम नहीं करना है लेकिन मार कर हम रखेंगे तांकि हाफ जो है वो हम कर सके मार कर रखेंगे और यहां से अब हमें फंदे बस कम नहीं करने है और यह वाला जो एरिया है यह हमें इतना बना लेना है चार सेंटीमेटर या पर तीन सेंटीमेटर इतना भी आप अपने प्यार के कोडिंग जो है बना सकते हैं यह वाला मार कर हम निकाल देते हैं तो अभी हमें राउंड इसको बुनते जाना है ऐसे ही इसको हम बुनते जाएंगे और इसकी लंबाई जो है वो हम 3-3 cm तक कर लेंगे अभी यह जो है 2 cm तक है तो हम इसे इतना कर लेंगे यह 4 cm तक कर लेंगे यह अपनी मर्ची के कोडिंग आप कर सकते हो तो मैं इसे राउंड बना लेती हूं फिर आपको दिखाते हूं यह देखें जी में इसे कंप्लीट कर लिया है और यह अभी यहां से जो इसका अमेजनमेंट करें तो इसकी लंबाई जो है 3 cm तक हो गए है तो आप 4 भी कर सकते हो 5 भी करते हो और आगे से हम इसको बंद करना शुरू करते हैं तो इसी तरह हमें यहां से यह जो एरिया है छे बंदे हैं तो टीन फंदों के बीज में से हम ईसको आफ कर लेंगे यहां से जो है इसे निकालेंगे तो यह इस तरह से हो जाएगा ठीक है तो यहीं से हमें फंदे बंद करने हैं और यहां से अब हमार कर निकाल देंगे कि इसकी अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस तरफ तो तीन फंदे हम बंद लेंगे और यह जो तीन फंदे हैं यहां से हमारा हाफ जो हो गया है ठीक है तो यहीं से हमें फंदों को बंद करना है दो फंदों को इस तरह से उठाएंगे और दो का करेंगे एक पीछे से ऐसे और फिर से नीडल में डाल देंगे और दो फंदों का एक करतेंगे ना ज्यादा हाथ को टाइट करना है बनाई को और ना ही ज्यादा दीला शोड़ना है बस ठीक से आपको करना है अब हम करेंगे इसकी स्टिचिंग यह देखें यहां से मैंने जो निशान है वो नहीं निकाला कि यह जो सेंटर है यहां पर हम इस तरह से कर सकें ठीक है तो यहां से लेकर यहां से हमारी स्टिचिंग जो है वह शुरू होगए सबसे पहले हम यह वाला एरिया सिलना है और इसी हम नीडल में डाल लेंगे यह वाले ठागे को और यहां से बस इसको इस तरह से इसके उपर रखना है, और इसको सिल देना है, यहां से शुरू कर लेते हैं, और स्टिच को इस तरह से उठाएंगे, और यह जो स्टिच है, इसके बीच में से इसको निकाल देना है, झाल धक्ना है, और स्टिच को रबाएंगे, इसके बाएंगे, जाता जजी जुरू कर दिच को Last झाल झाल तो हमें यह जो दो दागी हैं यह एक दूसरे के साथ यहां पर हमें टैस्ट करनी है यहां पर हमें गिल लेना है एक दो तीन चार पांच छे स्टिच हैं तो यहां पर हमारा स्टिच फत्म होगा तो इस तरह से हमें यहां से चुरू करना है यहां पर हमारा स्टिच कत्म होगा था तो यह देखिए जो जीन इस टीच यहां पर बन गए है तो ऐसे हम इसको उठाएंगे यहां से, यह भी हम सीधी साइट से ही सेलेंगे, उल्टी साइट से नहीं सेलना, दोनों तरफ से स्टिच उठा दे जाएंगे और बस सीलते जाएंगे इसको, चाहँ टाएंगे जाएंगे जाएंगे जाएंगे, टौईया में याएंगे. जड़ आप से पीज़गा जड़ाई के बादिए आप से एज़ाई आप से जड़ाई प्राइब्चे आप से एज़ाई एज़ाई अपर शार शार भाल को जब लाईब्ट प्राईब्टों कर दो तुआ कर दो जूए . पहने के बार ये कुछ इस तरह से नजर आएगी इस पैर को बनाने के लिए हमने ये वाला एरिया जो है वो इस तरफ रखा है लेकिन दूसरे पैर के लिए आपको ये वाला एरिया इस तरफ रखना होगा उसके लिए आपको क्या करना है जैसे कि हमने यहां से इस साइड से फंदे उठाए थे यह वाली साइड से उसमें आपको यह वाली साइड के फंदे उठा लेने हैं तो उसके लिए आपको एक रू राउंड ज़ादा बनाना होगा बस इसी में यह इसका चेंज है और कुछ नहीं है तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा इन्शाला आप से अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी तक तक के लिए अला हाफीज